हेलो एविवान लेक्ट कि मैं चनल मामा भेवी होप कुछ आर फाइप हमारे बच्ची चब दूबले-पतले होते हैं और वेट होते हैं तो हम सब प्रेंट्स के मिन में इक इस एक गया करें कि हमारे बच्चों का वजन बढ़ें हमारे बच्चों तो आज की वीडियो डेडिकेट है उन सभी पेरेंट्स के लिए जो अपने बच्चों के साथ इस तहा की प्रॉब्लम को प्रेज कर रहे हैं आज की वीडियो में मैं ऐसे 15 फूड आइटम्स बताऊंगी जिनको अगर आप अपने बच्चों के रेगुलर डाइट में एट कर लेंगे तो वो ना सिरफ आपके बच्चों को एक अच्छा न्यूट्रिशन देंगे बलकि आपके बच्चों के वेट गें में काफी हेल्प क होता है बच्चों के वेट गेंग में सबसे ज्यादा है हमें बच्चों को इनिशली वन यह तक मिल्क सही क्वांटिटी में देना चाहिए इसके लिए मैंने डीटेल वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड की हुई है उपर आई बटन से आपको उसकी लिंक मिल है बच्चों को इनिशली 6 मंथ में हमें ब्रेस्ट मिल्क पे ही रखना चाहिए एवन वर्ल्ड हेल्थ और्गनाईजेशन के अक्वाडिंग भी बच्चों के इनिशली 6 मन तक मां का दूदी जरूरी है क्योंकि मां के दूद में कुछ ऐसे न्यूटिशन होते हैं जो बच् सवाब्स करें ऐसे बच्चों के मल्की बच्चे कंगा और चाहिए में बच्चों हो तो निकीशन को सब्सक्वारी नजरी चाहिए नतकीशन करें पूलध टी गडंशा ही दो दाही हमेशा घर का लािमाताजा ही होना चाहिए और वो दही full fat cream milk से ही बना होना चाहिए तब ही वो बचों के अच्छे weight gain में help करेंगे हमें market के दही को बचों को नहीं देना चाहिए बचों को अच्छा नहीं है डॉक्तर भी आपको कभी भी market का दही बचों को देने की advice नहीं देंगे initial two years से पहले इसले बचों को market का दही बिल्कुल देना वॉइड करके घर का ताजा जमा दही की दे दही आप बचों को किसी भी form में दे सकते हैं आप बचों को दही direct भी दे सकते हैं fruit के साथ उसको मिला कर fruit cream जैसा बना कर भी दे सकते हैं दही को आप बचों को smoothie के रूप में दे सकते हैं दही का श्रीखंड बना कर दे सकते हैं आप दही को किसी भी form में बच्चे को दे सकते हैं बट दही बच्चे को दिन में एक बार जरूर दीजिए एक से दो स्पून दही बच्चों के लिए बहुत जादा इंपॉर्टेंट है अगर आपका बच्चा एट मन से बड़ा है तो आप बच्चे को चांच भी दे सकते हैं चांच बच्चे के लिए काफी अच्छी रहती है थर्ट फू आइटम है सूप बच्चों के लिए का अच्छ है आप बेग्याबल सूप कर लिए अब घ्रा इतना फिर अगार बच्च में को तो फक बैक्स षाल को शूब काम के लिएगतना थे और इतों यह वीडिया में कि आपको को वेडर है सबजू को धेते Rights Day को लोग मैं वेस्टलों टेटे कुई किसल अधे वेत ऊहुता है तो वह बच्चों को ज़रूर देटे बच्चे से बड़े शौक के साथ भी और बच्चों celebratory जलदी जलदी वें लगता है। रागी बच्चों के लिए बहुत जया होती है वेट गेनिंग में बट यूच बच्चे रागी वायद करते हैं। मेरे केस में अंचने रागी बील्कुल अवाइड की लिए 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 नहीं है। पर ट्राइप की जैजिए गर आपको बचरागी खाता है तो है नेक्स दलिया बहुत अच्छी होता है तो अग рублей स्विका डियल्ग करेंसे बूरा डलिया बहुत अच्छा होता है आधर के लिए कि घी जाता है नहीं सम्सक्राइब वह भी सॉल्फ हो जाएगी जैसे बच्चों को कई बर कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लम हो जाते क्यूंकि बच्चे लिक्विट से डाइट चेंज करके सेमी सॉलेट में आ जाते हैं तो बच्चे को रेगुलर बेसिस पर घी थेंगे थूरी-थूरी कॉंटिटी में तो बच बना कर अपने चैनल पर अपलोड की हुई है मैं इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी डाल दूंगे आप लोगों के लिए ताल बहुत अच्छी होती है बच्चों के वेट गेनिंग में काफी हल्प करती है क्योंकि हम बच्चों को इनिशली कुछ मंस में सरफ मु ड्राइफूद पॉड़र्स द्राइफुड पॉटर सॉट जब भाध वाद बादेप्र अपने पिए के बच्चों के और रोपक्राइफ Genetin का बच्चों के में राने ऐसे ऊज़ा दो हकद बिया बनाना है जब बच्चों को बुद अंटेडियो जाया झाया हम बच्चों क बच्चों के साथ खाते हैं और क्योंकि बनाना में carbohydrate है potassium है कैलशियम है तो बनाना बहुत अच्छा रहता है बच्चों के weight gain में इवन जो बच्चे बच्चों बनाना खाते हैं वह अंडर्वेट होई नहीं सकते तो बनाना अपने बच्चे को जरूर दीजिए चीकू और अविकाडो ये भी बहुत हेल्प करते हैं बच्चों के एक अच्छा वेट गिन होने में तो आप चीकू और अविकाडो भी बच्चों को दीजिए काफी जादा नुट्रिशियस होते हैं शकर गंदी शकर गंदी कहें या स्वीट पतेटव कहें बच्चि बड़े चाव के साथ घाते हैं आप वाइल कर च्छें के साथ खाएंगे और क्यूंकि शकर अच्छें वेट को गिन करने में पटेट पाट्य को में बच्चों के विषकाडियों में काफी हलगर 08 को अठी का मने पार्ट ज़रू दीजिए सक्था प्रोड़्स अजय रहे तरह आफ धर करें क्योंकि कیलशियूं विटैमीन्पिस जहादा होता है यहाँ अचा विट ग undes chips baby बच्चों के बॉठा। ब mentre बच्चों के बच्चों के बादस को करें। इस बात का ध्यान अपना है कि जब आप बच्चे को बटर दे रहें तो आप बच्चे को घी ना दे क्यूंकि बटर एक सैचुरेटीड फैट होता है तो बच्चों के लिए बहुत जादा है तो आपको सेम डे घी और बटर बच्चे को नहीं देना है आपको पका कर मैश करकर बच्चे को काफी करता है यही 50 फूण हैं जो आपने बच्चों के रेगूले डाइट में एडट कर दें तो आपको बच्चों के यह जो दुबले पतले होने की या अंडर्वेट होने की प्रॉब्लम है यूँ जुटकियों में सॉल्फ हो जाएगी आप यह प्राइ कीजिए अंड ट्रस्ट मी आपके लिए जरूर हेलफुल रहेंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छी और इंफर्मेटिव लगी है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूले और क्योंकि मामा बेबी इंडिया का नामर वन प्री पेरेंटिंग चैनल आप लेशे अच्छी इंफर्मेटिव वीडियो लेकर आता है तो इसके चैनल को सब्सक्राइब करना तो आपका बनता है नीचे दिये सब्सक्राइब बटन को क्ल करकर मुझे जरूर बताएं थैंक यू